दर्शकों, हम जल्दी फरवरी के महीने में प्रवेश करेंगे और ये हम सबके मन में जिज्ञासा जरूर रहती है कि महीना हमारे लिए कैसे जाएगा। जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनती है, उनके स्थान में परिवर्तन होता है, तो उसका प्रभाव हमारे जीवन में निश्चित तौर से देखने को मिलता है। हर एक दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा। हमारी मासिक राशि फलादेश की श्रृंखला में हमने अब तक आपको एक राशि के बारे में बता चुके हैं, मेष राशि के बारे में। यदि आपका कुछ मिस हो गया तो आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे हमारी दूसरी राशि वृषभ राशि के बारे में। तो वृषभ राशि के जातकों के लिए फरवरी का महीना कैसे जाएगा, जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनेगी आप अपनी जन्म राशि या लगन के अनुसार देख सकते हैं, जो कि इस प्रकार है। लग्नेश जो शुक्र है आपके मंगल के साथ और बुध के साथ अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं। आपके नवम भाव में मकर राशि में सूर्य गोचर कर रहे हैं और आपके दशम भाव में अपनी राशि में शनि कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं। एकादश भाव में राहु मीन राशि में गोचर कर रहे हैं और बृहस्पति आपके द्वादश भाव में जो है मेष राशि में गोचर कर रहे हैं। पंचम भाव में केतु गोचर कर रहे हैं। अब आप इसमें कुछ परिवर्तन देखेंगे, जैसे एक फरवरी को जो बुध है मकर राशि में यानी आपके नवम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। उसके बाद मंगल जो है पांच फरवरी को भी मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे। शुक्र जो है बारह फरवरी को मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे। इसके अलावा सूर्य उसके अगले दिन ही कुंभ राशि में यानी आपके दशम भाव में शनि के साथ युति बनाएंगे। इसके अलावा 20 फरवरी को भी बुध आपके शनि और सूर्य के साथ आपके दशम भाव में युति बनाएंगे। तो ये कुछ परिवर्तन आप देखेंगे। आप इसका क्या प्रभाव आपके जीवन में देखने को मिलेगा वो हम आपको बताएंगे, साथ ही कुछ ज्योतिषीय प्रमाणिक उपाय बताएंगे। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें और ये उपाय कारगर है, आप इसे जरूर करें। शुरुआत करने से पहले दर्शकों, मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूंगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें। इसके अलावा हमारे चैनल को लाइक और शेयर जरूर करें। तो स्वास्थ्य की शुरुआत करते हैं आपकी, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, आपके लग्नेश और छठे घर के स्वामी शुक्र आपके अष्टम भाव में मंगल के साथ और बुध के साथ गोचर कर रहे हैं, तो निश्चित तौर से कुछ ना कुछ आपके इसके संदर्भ में देखने को मिलेगा। यदि आप शुगर के मरीज हैं तो आपको अपना विशेष ध्यान रखना होगा, खासकर मध्य फरवरी तक आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। साथ ही कुछ ब्लड इन्फेक्शन देख सकते हैं, बीपी की समस्या देख सकते हैं, आंखों की समस्या भी देख सकते हैं, कुछ छोटी मोटी इस प्रकार की समस्या आपको देखने को मिल सकती है। हालांकि धीरे धीरे इसमें आपको कमी देखने को मिलेगी, क्योंकि जैसे ही अपनी राशि परिवर्तन करेंगे आपके लग्नेश, आप देखेंगे कि आपको इस समस्या में धीरे धीरे कमी आ रही है, लेकिन फिर भी थोड़ी सी भी लापरवाही आपको विपरीत परिणाम दे सकती है। हालांकि आपके लग्नेश यहाँ पे बैठ के जो है विपरीत राजयोग का निर्माण कर रहे हैं, तो कोई ना कोई समस्या से आप बाहर जरूर निकलेंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप अपनी सेहत के प्रति लापरवाही बरतें। इसके अलावा कुछ गुप्त रोग की समस्या हो सकती है, यदि पहले से बनी हुई तो उसमें कुछ इजाफा आपको देखने को मिल सकता है। इसके अलावा कुछ चोट इत्यादि का भय बना हुआ है, तो अपनी सेहत का तो साथ ध्यान ही रखें, साथ ही आप कोई वाहन चलाते हैं तो उसको भी बहुत सावधानी पूर्वक चलाएं। हो सके तो आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करें, इस्तेमाल करें।
अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। ये फरवरी के महीना आपके स्वास्थ्य की दृष्टि से सामान्य रहने वाला है, कुछ खास समस्या देखने को नहीं मिलेगी सिवाय इस छोटी मोटी समस्या के। अब बात करेंगे आपके शिक्षा और करियर की। देखिए, पंचम भाव में केतु गोचर कर रहे हैं, उनके ठीक विपरीत भाव में राहु गोचर कर रहे हैं। पूरे वर्ष वो इसी भाव में रहने वाले हैं, तो आप ये मान के चलिए कि कुछ न कुछ इस वो संदर्भ में आपको परिणाम देखने को मिलेगा। देखिए, केतु जहां भी बैठते हैं वहां के परिणाम में कमी कर देते हैं, या तो एकदम से तीव्र परिणाम के बाद उसमें बिल्कुल ही नीरसतापन दे देते हैं। तो कहीं ना कहीं विद्यार्थी अपने प्रदर्शन से आश्वस्त नहीं नजर आ रहे हैं, साथ ही कुछ नीरसतापन उनके भीतर देखी जा सकती है, कुछ बोरिंग देखा देखा जा सकता है उनके मन में। इसके अलावा अपने प्रदर्शन को लेकर तो आश्वस्त नहीं भी है, साथ ही किसी प्रकार की भी आप उनके भीतर कोई एंथुजियाज्म या जोश या उत्साह नहीं देख पाएंगे। अपने पढ़ाई को लेकर भी उनका मन उच्चाट हो सकता है, कुछ इस प्रकार की स्थिति देखने को मिल सकती है। इसके अलावा राहु की दृष्टि पड़ने की वजह से कुछ उतार चढ़ाव या कुछ खींचातान देखा जा सकता है। कुछ गलत निर्णय के चक्कर में आप कुछ गलत क्षेत्र में भी जा सकते हैं, जिसकी वजह से आपको आगे जाके पछताना पड़े। तो बहुत कुछ आपको सोच समझ के करना है या किसी की गाइडेंस के थ्रू करेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। इसके अलावा मति भ्रम की वजह से आप कोई गलत निर्णय तो ले ही सकते हैं, साथ ही कुछ आपके परिणाम में भी इसका असर देखने को मिल सकता है। तो बहुत कुछ आपको समझ के चलना है। कंपटीशन में कुछ गिरावट के बाद आपको सफलता जरूर मिलेगी। कैंपस प्लेसमेंट में आपकी उम्मीदों के अनुसार या अपेक्षाओं के अनुसार परिणाम आपको देखने को मिलेगा, तो कुछ अच्छा ऑफर आपको जरूर मिल सकता है। अब करियर की शुरुआत आप करने जा रहे हैं तो काफी बेहतर रहेगा, लेकिन आप ये मान के चलिए क्योंकि शनि आपके दशम भाव के स्वामी है, साथ ही दशम भाव में ही गोचर कर रहे हैं, तो आपको संघर्ष और मेहनत ये दोनों करनी है, इससे आप पीछे हट नहीं सकते। यदि आप चाहते हैं कि आपके करियर में कंटिन्यूअस ग्रोथ बनी रहे, साथ ही आप चाहते हैं कि आपकी मेहनत का उचित परिणाम मिले, तो इससे आपको बचना नहीं चाहिए। कुछ नया सीखने को मिले तो आप उसके लिए तत्परता दिखाएं। साथ ही अधिकारी का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। शुरुआत में इसे कुछ कमी देखने को मिल सकती है और शुरुआत में कुछ अपने आप को आप सहज महसूस नहीं कर पाएंगे कार्यक्षेत्र के माहौल में, लेकिन धीरे-धीरे आप इसमें आप सहज महसूस करेंगे, खुद को ढालने में समर्थ रहेंगे। कुछ अच्छी लाभ की स्थिति भी आपको देखने को मिल सकती है। तो कुल मिला के शिक्षा करियर के लिए आपको काफी सावधान रहने की आवश्यकता है। आपको अपनी पढ़ाई के लिए कंसंट्रेशन बनाने के लिए ध्यान करना चाहिए और साथ ही गणपति जी के मंत्र का जाप आपको निरंतर करना चाहिए यदि आप चाहते हैं कि आपका प्रदर्शन बेहतर हो, तो इससे आपको, इसे आपको जरूर करना चाहिए। अब बात करेंगे आपके कार्यक्षेत्र की, जो पहले से नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए फरवरी का महीना कैसा जाएगा। देखिए, दशम भाव में शनि अपनी कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं, अपनी मूल त्रिकोण राशि में गोचर कर रहे हैं। बहुत अच्छा परिणाम आपको देखने को मिल सकता है। एकादश भाव में राहु गोचर कर रहे हैं, लेकिन एकादश शेष यानी एकादश भाव के स्वामी बृहस्पति आपके द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं, तो परिणाम के लिए आपको काफी इंतजार करना पड़ सकता है। तो कुछ नुकसान या फायदा दोनों साथ साथ देख सकते हैं, लेकिन फिर भी कुछ विशेष लाभ प्राप्ति के लिए आपको काफी इंतजार करना पड़ सकता है। साथ ही आपकी अपेक्षा बहुत ज्यादा रह सकती है, कुछ कम में आपको समझौता करना पड़ सकता है या एडजस्टमेंट करनी पड़ सकती है।
नई जॉब के लिए कुछ शुरुआत में आपको असफलता जरूर मिलेगी, लेकिन धीरे धीरे आपको असफलता के जो है आसार मिलते नजर आएंगे। तो अपना कॉन्फिडेंस बिल्कुल भी ना लूज करें, हताश होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। साथ ही अगर आपको कुछ लाभ में देरी हो रही है, कुछ आपको इसमें ऐसे लग रहा है कि आपका जो काम बनता हुआ नजर नहीं आ रहा है, तो आप राहु का उपाय कर सकते हैं और साथ ही आपके लग्नेश का भी उपाय कर सकते हैं। हम आपको वीडियो के अंत में जरूर बताएंगे। इसके अलावा कुछ आप अपने स्थान से बाहर कुछ अगर आप जॉब के लिए प्रयास कर रहे हैं, नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं, तो वहां से भी कुछ आपको बेहतर ऑफर जरूर मिल सकता है। शुरुआत में कुछ इस प्रकार का ऑफर देख सकते हैं, लेकिन फिर भी आप उसमें कुछ दिलचस्पी लेते नजर नहीं आएंगे। लेकिन मध्य फरवरी के बाद स्थिति में अच्छा परिवर्तन देख सकते हैं, सकारात्मक परिवर्तन देख सकते हैं। आपके लग्नेश, आपके जो है शुक्र जो है मजबूत स्थिति में रहेंगे, तो जिसकी वजह से कुछ अच्छा परिणाम आप देख सकेंगे। सेविंग्स में कुछ अच्छी वृद्धि आपको जरूर देखने को मिलेगी। व्यवसाय की बात करें तो देखिए सप्तमेश लग्नेश दोनों ही अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो ऐसा भी हो सकता है कि आप किसी गुप्त जगह पे या किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करना चाहें या कुछ आपको व्यापार में कुछ गिरावट देखने को मिल सकती है, कुछ इस प्रकार का उठापटक आपको देखने को जरूर मिल सकता है। इसके अलावा कुछ बड़ा निर्णय लेने चाह रहे हैं तो कुछ इंतजार करें, हो सके तो आप लास्ट वीक ऑफ फरवरी यानी आखिरी सप्ताह फरवरी में आप डिसाइड करें, इतनी जल्दी कुछ भी ना डिसाइड करें। विदेश से आपको जरूर लाभ प्राप्त हो सकता है, विदेश से लाभ की स्थिति जरूर बनी हुई है। इसके अलावा कुछ विदेश यात्रा का भी योग बन सकता है। इसके संदर्भ में कुछ व्यापार में कुछ नया इंट्रोड्यूस भी करना चाहेंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको कहूंगी कि आप दूसरे सप्ताह के यानी फरवरी के मध्य के बाद आप कुछ नया इन्वेस्टमेंट करें, कुछ इस संदर्भ में प्लानिंग करें। इसके अलावा आपको फाइनेंशियल सेक्टर में स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। साथ ही शेयर मार्केट में कुछ उछाल आपको देखने को मिल सकता है। रियल एस्टेट में भी कुछ आपको अच्छा प्रदर्शन की उम्मीद देखी जा सकती है। साथ ही कुछ बेहतर रिटर्न आपको जरूर देखने को मिलेगा। तो कुल मिला के आपको अपनी जो है जो भी इन्वेस्टमेंट है सावधानी पूर्वक करना है। अगर आगे के लिए टाल सकती है तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि अभी फिलहाल स्थिति आपके पक्ष में नहीं है। अब बात करेंगे आपके प्रेम संबंध की। देखिए पंचम भाव में केतु का गोचर होना कुछ विकट स्थिति उत्पन्न कर सकता है आपके रिलेशनशिप में। चाह कर भी आप अपने रिलेशनशिप में वो स्थिति नहीं देख पाएंगे जैसे आपने अपेक्षा करी है। पार्टनर का रवैया या प्रतिक्रिया या जो भी व्यवहार है आपके समझ से परे रहेगा। साथ ही उनका जो व्यापार में कुछ मिस्टीरियसनेस देखी जा सकती है, जिसकी वजह से आप ये डिसाइड नहीं कर पाएंगे, या दुविधा में रहेंगे कि आपके पार्टनर सोच क्या रहे हैं या आपके रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या है। तो इसके बारे में आप काफी जो है <clears throat> दुविधा में रह सकते हैं। आपके भीतर विचारों का उमा उम, जो है समुद्र का उमा उमाड़ देखा जा सकता है, यानी आपको अपने इमोशंस का कुछ था नजर नहीं आएगा। बहुत ज्यादा लगाव महसूस कर सकते हैं, बहुत ज्यादा पॉजेसिवनेस आप अपने जो रिलेशनशिप के प्रति दिखा सकते हैं या रह सकते हैं, और यही कारण होगा जिसकी वजह से आप लोगों के बीच में एक दूरी भी देखी जा सकती है। आपकी अपेक्षाएं आपको निराश कर सकती है, क्योंकि जब भी आप किसी के साथ जरूरत से ज्यादा अपेक्षा करते हैं तो उसका परिणाम जरूर घातक होता है और ये किसी भी रिश्ते या संबंध को खराब करने के लिए काफी होता है। तो इससे आपको बचना चाहिए, क्योंकि राहु कुछ इस प्रकार की स्थिति उत्पन्न जरूर कर देता है। अपनी ही कल्पनाओं में रहना, अपनी ही योजनाओं में रहना, प्लानिंग में रहना या अपनी ही तरफ से कुछ विचार करना, इससे सबसे आपको बचना चाहिए। वास्तविक स्थिति के बारे में आपको अनभिज्ञ होना चाहिए।
इसके अलावा आप किसी अन्य गुप्त संबंध में भी जा सकते हैं, कुछ इस प्रकार की संभावना बनी हुई है। तो ये आपके संबंध को लेकर कुछ ना कुछ कंफ्यूजन की स्थिति आपको देखने को मिल सकती है। खासकर मध्य फरवरी तक कुछ इस प्रकार का उतार चढ़ाव आपको देखने को मिल सकता है। विवाह की चर्चा फिलहाल परिवार में बेनतीजा रह सकती है और प्रेम विवाह की चर्चा भी अगर आप करना चाह रहे हैं तो आपको इंतजार करना चाहिए, कुछ समय देना चाहिए। फिलहाल आपको अपने संबंध के बारे में पहले स्पष्ट होना चाहिए, तब आप इसकी चर्चा परिवार के साथ करें। विवाहित दंपत्ति की बात करें तो देखिए, जैसे मैंने बताया कि आपके लग्नेश और सप्तमेश दोनों ही अष्टम भाव में है, तो कुछ ना कुछ गिरावट देख सकते हैं। ससुराल पक्ष से भी कुछ ना कुछ तनाव देख की स्थिति देखने को मिल सकती है। इसमें धीरे धीरे सुधार आपको देखने को मिलेगा। अपनी तरफ से कोई ज्यादा प्रयास ना करें, जबरदस्ती का कुछ भी फोर्स करने की कोशिश ना करें, वरना आप मामले को और बिगाड़ सकते हैं। स्थिति को आप उसको नियंत्रण करने का प्रयास ना करें, उसको बस ऑब्जर्व करें, उसको ध्यान करें और फिर धीरे-धीरे आप देखेंगे कि स्थिति में खुद ब खुद सुधार हो रहा है। तो अपनी तरफ से कुछ विशेष प्रयास ना करें। इसके अलावा आप अपने जीवन साथी के साथ रहते हुए भी यदि किसी अन्य व्यक्ति के प्रति आकर्षण महसूस कर रहे हैं तो ये आपके संबंध को और खराब कर सकता है। तो इसके बारे में आपको काफी सावधान रहने की आवश्यकता है। संतान पक्ष के से भी आप कुछ निराशा, संतोष प्राप्त हो सकता है। साथ ही संतान के लिए प्रयास कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ गिरावट इसके संदर्भ में या विलंब आपको जरूर देखा जा सकता है। तो बहुत ही सब्र, धैर्य, पेशेंस आपको रखना है। देखिए, जब स्थिति अपने हाथ में नहीं होती तो आपको ईश्वर के प्रति समर्पित करके चलना चाहिए। जो उसका निर्णय उसको सर्व तरीके से आप उसे मान्य करें, क्योंकि यही एक स्थिति है जब आप एक चिंता मुक्त जीवन जीते हैं। आप अपने अपने स्थिति को अपने ऊपर हावी होने ना दें। साथ ही आप स्थिति को कंट्रोल नहीं कर सकते क्योंकि ये सब ईश्वर के हाथ में है। तो आप निश्चित तौर से अपनी श्रद्धा, विश्वास उनके प्रति बनाए रखें। साथ ही मैं कुछ उपाय बताने जा रही हूँ, आप इसे जरूर करें, इसका डेफिनेटली अच्छा परिणाम आपको देखने को मिलेगा। शुक्रवार को आप छोटी कन्याओं का पूजन करें, उनका आशीर्वाद प्राप्त करें, साथ ही उनको कुछ उपहार आप दे सकते हैं। ये आपके लग्नेश को मजबूती प्रदान करेगा, साथ ही आपके व्यापार के लिए, आपकी पर्सनल लाइफ के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा किसी लक्ष्मी नारायण मंदिर में जाकर आप श्री सूक्त का भी पाठ कर सकते हैं शुक्रवार वाले दिन। ये बहुत ही कारगर उपाय है जिससे आपकी आर्थिक समस्या दूर होगी। साथ ही प्रेम संबंध में भी जो भी कुछ समस्याएं बनी हुई है वो भी दूर होंगी। तो जो आपकी इच्छा है उसको समक्ष रखते हुए संकल्प लेकर आप इसका पाठ जरूर करें। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर डालें। हरे कृष्णा।